नमस्कार मित्रगण, आज के इस पाठ में मैं लेके आया हूँ दिसंबर 2005 में हुए UGC NET JRF के संस्कृत प्रश्न पत्र के सॉल्व को। इसमें कुल 50 प्रश्न हैं और सभी प्रश्नों के को हम सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न है, को नाम द्युस्थानः देवः, द्युस्थानीय देवा। इन सब में से कौन सा देवता है जो द्युस्थानीय माना जाता है? तो इनमें से इंद्र है, यह अंतरिक्ष स्थानीय है, अग्नि है पृथ्वी स्थानीय है, वायु भी है अंतरिक्ष स्थानीय और सूर्य है यह द्युस्थानीय। जैमिनीय ब्राह्मणम केन वेदेन संबद्धम। जैमिनीय ब्राह्मण यह हमको पता है कि सामवेद से संबद्ध है। सभी वेदों से संबद्ध सभी ब्राह्मणों को हमको याद रखना है। वेदकाल निरूपणे कहा ज्योतिषम अवलंबते। इन सब में से कौन सा ऐसा विद्वान है जिसने वेदों के काल को निर्धारण करने में ज्योतिष का अवलंबन किया है, ज्योतिष का आश्रय लिया है? तो इसका सही उत्तर है बाल गंगाधर तिलक है। मैत्रेयी याज्ञवल्क्य संवादः कस्याम उपनिषदि उपलभ्यते। मैत्रेयी और याज्ञवल्क्य का संवाद यह बहुत ही फेमस है, बहुत ही प्रसिद्ध है, बृहदारण्यक उपनिषद में मिलता है। याज्ञवल्क्य की पत्नी है मैत्रेयी, उनसे याज्ञवल्क्य का संवाद है बहुत ही अद्भुत है। इसमें प्रायः सबको पढ़ने लायक है वो संवाद। कस्य देवस्य चाराः प्रसिद्धाः। किस देवता के चार यानी गुप्तचर प्रसिद्ध हैं? तो ये वरुण देवता के चार प्रसिद्ध हैं। वरुण देवता के गुप्तचर आप देखेंगे तो बहुत ही प्रसिद्ध हैं। अगला छठा प्रश्न है, यास्कमते कति पद जातानि सन्ति। यास्क के मत में कितने पद हैं? तो चत्वारि पद जातानि नामाख्यातोप नामाख्यातोपसर्ग निपाताः। कः प्रणेता वेदांग ज्योतिषस्य? वेदांग ज्योतिष के प्रणेता कौन हैं? तो वेदांग ज्योतिष के प्रणेता लगधाचार्य हैं और इन्होंने ऋग्वेद से संबद्ध जो ज्योतिष ग्रंथ है वो लिखा। इनमें से पाणिनि अष्टाध्यायी के प्रणेता हैं, वेदांग व्याकरण के, कात्यायन वार्तिकों के प्रणेता हैं। भर्तृहरि ने कई ग्रंथ लिखे, वाक्यपदीय, तीन शतक इत्यादि कई ग्रंथ भर्तृहरि के प्राप्त होते हैं। आठवां प्रश्न, हरिश्चंद्रोपाख्यानम कस्मिन् ब्राह्मणे उपलभ्यते। हरिश्चंद्रोपाख्यान उसको कहते हैं, उसी को ऐतरेय ब्राह्मण में है वह, उसी को शुनःशेप आख्यान भी कहते हैं। हरिश्चंद्र को जलोदर रोग हो जाता है, शुनःशेप को बलि चढ़ाने जाते हैं तो वो बचता है, शुनःशेप वरुण की स्तुति करता है तब। भूमि सूक्तम कम वेदम विषयी करोति। भूमि सूक्त यह है किस वेद के अंतर्गत प्राप्त होता है? तो भूमि सूक्त अथर्ववेद के बारहवें कांड में प्राप्त होता है।
को नाम देवः वृत्रहा इत्युच्यते। वृत्रहा किस देवता का अपर नाम है? तो वृत्रहा यह हमको ज्ञात है कि इंद्र वृत्र को मारे हैं, वृत्र की हत्या करने के कारण वृत्रहा इंद्र को कहा गया है। सामवेदस्य प्रमुख प्रतिपाद्य विषय अस्ति। सामवेद का सबसे प्रमुख प्रतिपाद्य विषय है गान। स्तुति है ऋग्वेद का, ज्ञान है, ज्ञान भी जहाँ तक उपनिषदों का है, ऋग्वेद का भी है, सभी वेदों का विषय ज्ञान है। पर मुख्य प्रतिपाद्य विषय नहीं, यज्ञ यागादि का यह यजुर्वेद का प्रमुख प्रतिपाद्य विषय है। कति मंडलानि ऋग्वेदे विलसन्ति? ऋग्वेद में कितने मंडल प्राप्त होते हैं? तो इसका सही उत्तर है दस मंडल हैं, इसलिए इसका दशतई भी नामांतर है। कारण भावाच इत्यनेन की पुष्यते। कारण भाव ऐसा हेतु कह के किस चीज़ की पुष्टि की गई है तो सत्कार्यवाद की। सांख्यकारिका में नवी कारिका सदकरणाद उपादान ग्रहणात् सर्वसंभवा भावात शक्तस्य शक्यकरणात् कारण भावाच सत्कार्यम। अगला प्रश्न है कि कार्यम भवति। तो अब देखिए कार्य क्या होता है? तो जो कुछ भी कार्य होता है वो केवल विकृति रूप होता है। केवल प्रकृति स्वरूपम जो होता है वो कार्य नहीं होता, वो कारण होता है। प्रकृति स्वरूपम अभी विकृति स्वरूपम अभी वो कारण कार्य दोनों होते हैं। प्रकृति स्वरूप यानी कारण स्वरूप और विकृति स्वरूप यानी कार्य शरीर। तो ना प्रकृति स्वरूप ना विकृति स्वरूप जो है वह पुरुष होता है। पंद्रहवा प्रश्न है, अकृतत्व धर्म, अकर्तृत्व धर्म, अकर्तृत्वम अस्य धर्म। अकर्तृत्व यह किसका धर्म है? मतलब जो कुछ नहीं करता है, ये किसका धर्म है? पुरुष का है। प्रकृति ही वस्तुतः बध्नाति। प्रकृति वस्तुतः किसको बाँध लेती है? तो अपने आप को बाँध लेती है। रूप ही सप्तभिरेव तो बध्नात्यात्मानमात्मना प्रकृति ही सैव च पुरुषार्थम प्रति विमोचयत्येक रूपेण। एक रूप से वह विमुक्त हो जाती है ज्ञान रूप से, और जो सात रूप हैं अज्ञान, ज्ञान के बाद वैराग्य, ऐश्वर्य, धर्म जो है, इन तीन और अधर्म, अज्ञान, वैराग्य, ऐश्वर्य, इन सातों के द्वारा अपने आप को बाँध लेती है और ज्ञान के द्वारा अपने आप को मुक्त करती है। विहित कर्मणाम विधिना परित्याग उपरति। वेदांत सार में आप पढ़ेंगे तो अथवा विहितानाम कर्मणाम विधिना परित्याग, ऐसा उपरति का लक्षण दिया गया। दूसरा दो लक्षण दिए गए हैं उपरति के।
इसमें देखिए, इस गुरुपदिष्ट वेदांत वाक्य सुविश्वासा ये श्रद्धा है, तितिक्षा शीतोष्णादि द्वंद्व सहिष्णुता है और बाह्येंद्रिय का निग्रह है, वह दम है। वेदांत सार के अनुसार लिंग शरीर के कितने अवयव होते हैं? तो सत्रह अवयव होते हैं वेदांत सार के अनुसार। दस इंद्रियाँ, मन, बुद्धि और पाँच प्राण। अठारह अवयव होते हैं सांख्य के अनुसार। अखिल सर्व सर्व शरीरवर्ती वायु विद्यते तो व्यान सर्व शरीर का व्यान वायु पूरे शरीर में रहता है। प्राण नासिका के स्थान में, नासाग्र स्थान में रहता है वेदांत सार के अनुसार, और तर्क संग्रह के अनुसार हृदय स्थान में रहता है, अपान गुद स्थान में रहता है और उदान जो है कंठ देश में रहता है। शब्द स्पर्शौ अभिव्यज्यते। शब्द और स्पर्श ये दो गुण कहाँ पे मिलते हैं? तो वायु में। पंचीकृत वायु में शब्द और स्पर्श रहते हैं। पंचीकृत आकाश में केवल शब्द रहता है, पंचीकृत वायु में शब्द और स्पर्श रहता है, पंचीकृत तेज में शब्द, स्पर्श और रूप रहता है, पंचीकृत पृथ्वी में शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध पाँचों रहते हैं। कारणम तदुच्यते यत् कार्यात पूर्ववर्ती। कार्य के बाद में रहेगा तो कारण कैसे होगा? वो कार्य के पहले रहेगा तो कारण हो सकता है, पर कार्य के समकाल रहेगा, कारण, कार्य के समकाल रहेगा तो भी कारण नहीं कर सकते। कार्य के निश्चित पूर्ववर्ती रहेगा मतलब वही कारण कहा जाएगा। यत्र धूमः तत्र अग्निः इति साहचर्य नियमः व्याप्ति यह बहुत ही प्रसिद्ध वाक्य है, सबको प्रायः तैयार होता है। जो एक भी बार तर्क संग्रह पढ़ता है वो इसको, उसको इतना पता चल जाता है। फिर इसके बाद तेईसवां प्रश्न है, संज्ञा संज्ञी संबंध ज्ञान से कारणम। संज्ञा संज्ञी संबंध ज्ञान क्या होता है? उपमिति, और उसका कारण होता है उपमान प्रमाण। अनुमान प्रमाण अनुमिति ज्ञान का कारण होता है, प्रत्यक्ष प्रमाण प्रत्यक्ष ज्ञान का प्रमाण कारण होता है, और शब्द प्रमाण शाब्द ज्ञान का कारण होता है। अग्निना सिंचति इति उदाहरणमस्ति। अग्निना सिंचति यह किसका उदाहरण है? तो आपको यह ज्ञात तो होना चाहिए कि योग्यता नहीं है इस उदाहरण में। योग्यता विषयक उदाहरण है यह। योग्यता के अभाव होने के कारण अग्निना सिंचति यह प्रमाण हम नहीं मान सकते हैं। गुण संज्ञा विधायकम सूत्रम अस्ति। गुण संज्ञा करने वाला सूत्र है अदेंगुण। और, और जो सूत्र है मिदेर गुण है, मिद धातु का गुण करने वाला है, आद गुण है भी गुण करने वाला है, यंगंत और यंग लुगंत में गुण करने वाला यह सूत्र है गुण यंग को। ये सब गुण करने वाले सूत्र हैं और ये गुण संज्ञा करने वाला सूत्र है।
तक्तु प्रत्यय, इन दोनों प्रत्ययों की कौन सी संज्ञा होती है? तो इसका सही उत्तर है निष्ठा। तक्तवतु निष्ठा, ऐसा सूत्र है पहले अध्याय के पहले पाद में पच्चीसवां नंबर। स्वादि पंच प्रत्ययानाम का संज्ञा भवति तो सु औजस अम औट इन पाँच प्रत्ययों की षुडनपुंसकस्य सूत्र से सर्वनाम स्थान संज्ञा होती है। सर्वनाम स्थान संज्ञा किन की होती है? सु औजस अमौट इन सु आदि पाँच प्रत्ययों की होती है। संप्रदाने का विभक्ति ही भवती। तो इसके लिए सूत्र है चतुर्थी संप्रदाने। संप्रदान में कौन सी विभक्ति होती है? चतुर्थी। इसके बाद समीचीनाम तालिकान चिनुत। समीचीन तालिका, इन सब में से सही तालिका चुननी है। तो वृद्धि के लिए कौन सा सूत्र है? वृद्धि आदईच अप्रयुक्त एकाल प्रत्यय, उपधा अलवंत्यात पूर्व, विभाषा नवेति। तो वृद्धि के लिए सूत्र है आदईच वृद्धिरादईच सूत्र है। अ के लिए आएगा तीन, अ में तीन आएगा तो तीन, यानी यही वाला या तो ये वाला सही होगा, ए या सी। ब में क्या आता है? अलवंत्यात पूर्व उपधा चार आता है, ब में चार आता है तो ब में चार, ये बिल्कुल पहला वाला ही सही लग रहा है, फिर भी देख लेते हैं। सा में क्या है? अप्रयुक्त एकाल प्रत्यय, दो बिल्कुल सही है, द में एक है, ये भी सही है, तो यानी ए वाला विकल्प सही है। अप्रयुक्त एकाल प्रत्यय, वृद्धिरादेश, अनंत्यात पूर्वधा और नवेति विभाषा, चार सूत्र। पुष्पेभ्यः स्पृह्यति, यहाँ पर किस सूत्र से विभक्ति हुई है? पुष्पेभ्यः स्पृह्यति, तो स्पृहेरीप्सितः सूत्र है, उस सूत्र से ईप्सित में ईप्सित की संप्रदान संज्ञा होती है और चतुर्थी संप्रदान सूत्र से चतुर्थी विभक्ति होती है, तो पुष्पेभ्यः स्पृह्यति ऐसा होता है। क्रिया यमप्रेति सोपि संप्रदानम, यह एक वार्तिक है, क्रिया के द्वारा जिसका अभिप्राय किया जाता है वो भी संप्रदान है। फिर पंचानाम गंगानाम समाहारः इत्यत्र का समास, पंचगंगम बन गया समाहार अर्थ में। बहुत लोग कंफ्यूज हो जाएँगे, पंचगंगम है, इसमें पहले पद पंच है और समाहार अर्थ में, इसलिए द्विगु होना चाहिए, संख्या पूर्व जो होता है वो द्विगु होता है, तो द्विगु पर कंफ्यूज होंगे। पर ऐसी बात नहीं है, यहाँ द्विगु नहीं है। अगर पहला पद संख्यावाचक हो और दूसरा पद नदीवाचक हो तो वहाँ नदी भिश्च सूत्र से अव्ययी भाव समास हुआ है, ऐसा मानना चाहिए। पंचगंगम, द्वियमुनम, त्रिकावेरी इत्यादि उदाहरण है। उपराजम इत्यत्र टच का समासांत प्रत्यय, उपराजम में कौन सा समासांत प्रत्यय हुआ है तो आपको पता है, पता होना चाहिए कि अव्ययी भाव में एक सूत्र है अनश्च, अनश्च सूत्र से अनंत जो अव्ययी भाव होता है, उसमें टच प्रत्यय होता है। अगर यही उपराजम तत्पुरुष समास होता तो राजा सखिभ्य टच सूत्र से टच प्रत्यय होता। राजा अंत अह अंत जिसके अंत में अहन होता है, वो इसे अंत में, और सखी जिसके अंत में होता है, ऐसे तत्पुरुष से टच प्रत्यय वो करता है, राजा है सखी टच। पर टच प्रत्यय उसमें भी है, राजम रा, राजा आए या राजम आए, टच प्रत्यय लग के बनता है, समासांत टच प्रत्यय। अगला प्रश्न है, इन सब में से वियोगात्मक भाषा कौन सी है? तो वियोगात्मक भाषा हिंदी है। वियोगात्मक भाषा इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारा वियोग है, ऐसी बात नहीं है। इसमें राम के लिए शब्द से और शब्द और प्रत्यय मतलब प्रकृति और प्रत्यय में संयोग नहीं होता, वियोग होता, दोनों अलग अलग भी जोड़ सकते हैं। जैसे संस्कृत में रामस्य कहना है तो रामस्य एक ही शब्द रहेगा, पर हिंदी में कहना तो उसका वियोग रहेगा, राम के, राम का, ये सब वियोगात्मक भाषा है। चवर्ण कुत्र अंतर्भवति, च वर्ण किसमें अंतर्भूत होता है? तो अनुनासिक नहीं, अनुनासिक तो होता है ङ नाम और चंद्रबिंदी। स्पर्श, हाँ स्पर्श में आता है का से लेके माँ तक के सभी वर्ण स्पर्श कहलाते हैं, तो स्पर्श के अंतर्गत ये भी अंतर्भूत होता है। स्वर वर्णों में अ यु ऋ ए ओ आते हैं। संघर्ष वर्ण महाभाषा भाषा विज्ञान का विषय इसमें नहीं है, संघर्ष वर्ण स, श, श इत्यादि आते हैं। मूर्धन्येषु अंतर्भवती, इन सब में से मूर्धन्य वर्ण कौन है? तो यही ये मूर्धन्य वर्ण है, इसका उच्चारण स्थान मूर्धा है इसलिए। शैशवेभ्यस्त विद्यानाम यौवने विशेषिणाम वार्धक्ये निवृत्तीनाम योगेनान्त्ये तनुत्यजाम। यह रघुवंश महाकाव्य के रघुवंश के राजाओं के बारे में बताया गया। इसके बाद है यो रघुनाम अन्वयं वक्षे तनुवाग विभवोपि सन। कालिदास कहते हैं जो रघु रघुवंश के राजा कैसे थे, जो शिशुकाल में ही विद्याओं का अभ्यास कर लेते थे और फिर यौवन काल में स्त्रियों का संसर्ग इत्यादि करते थे और फिर फिर इसके बाद वृद्धा वृद्धावस्था में मुनियों की तरह जो आचरण करते थे और अंतिम काल में योग के द्वारा शरीर का त्याग करते थे। इसके बाद अगला प्रश्न है, अश्वघोष विरचितम अस्ति। अश्वघोष विरचित इनमें से कौन सा है? तो इसका सही उत्तर होगा बुद्धचरितम। बुद्धचरित अश्वघोष विरचित है, रघुवंश कालिदास, दसकुमार चरित दंडी, हर्षचरित बाणभट्ट की रचना है।
इन सब में से नाटिका कौन सी है? तो इसका सही जवाब है रत्नावली। रत्नावली एक नाटिका है, अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक है, वेणी संहारम भी नाटक है, मृच्छकटिकम यह प्रकरण है। वेणी संहार के, के रचयिता कौन है? तो भट्ट नारायण है वेणी संहार के रचयिता। कालिदास की रचनाएँ प्रसिद्ध हैं, भास की भी तेरह रचनाएँ प्रसिद्ध हैं और शूद्रक का मृच्छकटिकम अत्यंत प्रसिद्ध है। उत्तर रामचरित में अंगीरस कौन सा? उत्तर रामचरित में अंगीरस करुण रस माना गया है। हालाँकि कुछ लोग करुण विप्रलम्भ श्रृंगार भी मानते हैं, पर वह हमारे नेट की परीक्षा के अनुसार नहीं है। पातुम न प्रथमम व्यवस्यति जलम युष्मा स्वपीते सुया, या जो अभिज्ञान शाकुंतलम में तत्र श्लोक चतुष्टयम जो प्रमुख चार श्लोक है उसमें से दूसरा श्लोक है। अभिज्ञान शाकुंतलम में चत्वारः संधयो कुत्र भवन्ति, चार संधियाँ किसमें होती हैं? नाटकों में, नाटक में तो पाँचों संधियाँ होती हैं। मुख, प्रतिमुख, गर्भ, अवमर्श और उपसंहृति पाँचों संधियाँ नाटक में होती हैं। और फिर उसके बाद प्रकरण में भी पाँचों संधियाँ होती हैं, भाण में भी पाँचों संधियाँ होती हैं। नाटिका में पाँच संधियाँ नहीं होती। नाटिका एक उपरूपक है, इसमें पाँचों नहीं चार संधियाँ होती हैं। भाण में भी पाँचों नहीं होती, भाण में प्राय तीन ही होती हैं। काव्यालंकार सूत्रवृत्तिकार कौन है? काव्यालंकार सूत्रवृत्ति किसने लिखी है? तो यह हमको बहुत ही प्रसिद्ध रचना है, ज्ञात होना चाहिए। वामन इसके रचयिता है काव्यालंकार सूत्रवृत्ति। अगला प्रश्न है, शरीरम तावदिष्टार्थ व्यवच्छिन्ना पदावली, ऐसा काव्य का लक्षण किसने दिया है? यह काव्य लक्षण किसके अनुसार है? तो इसका सही उत्तर है दंडी। दंडी ने अपने काव्यादर्श में कहा है, काव्यादर्श में कहा है कि शरीरम तावदिष्टार्थ व्यवच्छिन्ना पदावली यह काव्य का उनके अनुसार लक्षण है। वीर रसस्य स्थायी भावः कः अस्ति? तो वीर रसस्य स्थायी भावः उत्साहः। वीर रस का स्थायी भाव है उत्साह। और वाच्यार्थ प्रतिपादक ये क्रोध है, ये रौद्र रस का, शोक है करुण रस का, भय है भयानक रस का। अब वाच्यार्थ प्रतिपादिका शक्तिर्भवति, वाच्यार्थ का प्रतिपादन करने वाली शक्ति कौन सी है? किस शक्ति के द्वारा वाच्यार्थ का, का प्रतिपादन होता है? तो अभिधा शक्ति के द्वारा। लक्ष्यार्थ का लक्षणा के द्वारा, व्यंग्यार्थ का व्यंजना के द्वारा। तात्पर्यावृत्ति केवल तात्पर्यार्थ का प्रतिपादन करने के लिए होती है, पर यह केवल कुमारिल भट्ट यानी अभिहितान्वयवादियों के मत में है। प्रकरण में कितने अंक होते हैं? तो प्रकरण में दस अंक होते हैं। बहुत ही प्रसिद्ध प्रश्न है।
छः, सात और पाँच अंक ये नाटक में होते हैं प्रायः। पाँच से दस के बीच में जो अंक होते हैं वो नाटकों में पाए जाते हैं। महाकाव्य में न्यूनतः कति सर्गाः भवन्ति? न्यूनतम कितने सर्ग होते हैं महाकाव्य में? तो आठ से ज़्यादा सर्ग होने चाहिए। नाटक में ऐसा नियम है, कम से कम आठ सर्ग होने चाहिए। फिर उसके बाद अच्छोद वर्णन, अच्छोद सरोवर का वर्णन किसमें प्राप्त है, कहाँ पे मिलता है? तो इसका सही उत्तर है कादम्बरी में अक्षोद सरोवर का वर्णन मिलता है। चंद्रापीड़ अक्षोद सरोवर के पास जाके पहुंचता है, वहाँ उसका जल पीता है, फिर वहीं महाश्वेता से उसका मिलन होता है। इस वीडियो में इतना ही, अगला वीडियो लेके जल्द ही उपस्थित होंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।